नमस्कार दोस्तों, Infocus Civil Academy के इस Hindi Practice Batch में आप सभी का स्वागत है, दोस्तों हम लोग डेली बेसिस पर जो चीजे कवर करते हुँ चल रहे हैं, उसके इतर हम लोगोंने वीकली बेसिस पर कुछ-कुछ टारगेट अपने कम्लेट करना शुरू कर दिया है, जिसमें इस वीक में स सुद्ध और असुद्ध सब्द, और इन सुद्ध असुद्ध सब्दों में आप लोगों का आधा पेज ये लगभग हो चुका था, ये सबसे इंपोर्टेंट जो सुद्ध असुद्ध सब्द हैं, वो हैं, इसमें से आपको एक भी प्रस्ण अगर आपका परीक्षा में आता है, तो उसको गलत नहीं करना है, इस द्रिश्टी से आप लोगों को इसको पढ़ना है, इसको एकदम रट लेना है, चबा जाना है, इस तरीके से आप समझ लीजे, और इसमें हम लोग आधा पेज अपना कल की क्लास में देख चुके थे, बाकी का आधा पेज बचा तो उसको आज हम लोग देख लेंगे, जिसमें सबसे पहला वर्ड है, जो हम लोगों ने लास्ट वर्ड पिछली क्लास में किया था, वो था पांचवां, पांचवां, जिसमें आप लोगों को पता था कि ये चंद्र बिंदू दो लगेंगी, पां में भी लगेंगी, और वां में भी लगेंगी, पां में भी लगेंगी और वां में भी लगेंगी, बीच में चा, तो पांचवां इस प्रकार से लिखा जाएगा, ये सही वर्ड है, आगे बढ़ते हैं जो अगला वर्ड है हमारा वो है गांधी, अब देखिए गांधी जो है वो लिखा जाता है गांधी ठीक है लेकिन अलग-अलग पुष्टकों में इसे अलग-अलग तरीके से दिया गया है खास तोर पर अगर हम लोग घटना चक्र की बात करें तो घटना चक्र में इसे चंद्र बिंदू लगाया गया है ठीक है अब घटना चक्र में उन्होंने चंद्र बिंदू के रूप में सही माना है जबकि हर्देव बाहरी साहब ने उसको गांधी के रूप में ही सही माना है एसकुमार सरके में भी देखते हैं तो गांधी के रूप में ही सही माना है अलग-अलग जगे और भी हम लोग देखते हैं तो गांधी इसी रूप में सही माना गया है तो इसलिए आप लोग ये मान के चलिए कि ये जो चंद्र बिंदु वाला है ये आपका गलत हो जाएगा ठीक है इसको आप लोग अभी के लिए गलत मान के चलिए आपका ये जो घटना चक्र में जरूर दिया गया है परन्तु आप इसे ही सही मानिएगा ठीक है क्योंकि प्र अदेवारी से बना हुआ है तो वहां पर गांधी आपका इस रूप में दिया है तो आप ये मान के चलिए कि ये वाला ही ज्यादा सही रहेगा आपके लिए ये वाले को आप फिलहाल के लिए गलत मान के चलिए और ये आपके PDF में भी आप इसको आपके आप आप लोग कोरत डिएगा कोशिश करेंगे कि हम भी सक रेक्टिफाई करकर के आपको दे दें Neville मान भूलम सभूं तो भी आप लोग इसको सही कर लीजेगा आगे जो वर्ड है अनुग्रह से बन जाता है अनुग्रहित ठीक है अनुग्रह से बन जाता है अनुग्रहित यानि जिस पर अनुग्रह या कृपा की गई हो तो वो अनुग्रहित जो है उसमें दरसल हम लोग इस तरह से उसको समझते हैं अनुग्रहित जबकि यहां पर दो mistake हो जाती है पहली तो यह कि यह गा में यह वाली मात्रा ना हो करके यह वाली मात्रा होती है तो ग्री हो जाता है यह अनुग्री दूसरी यह हाँ में छोटी ए की मात्रा ना हो करके बड़ी ए की मात्रा हो जाती है तो यह आप यह दो अंतर आ जाते हैं अनुग्रिहीत यह इसका सही वर्ड है तो अनुग्रिहीत यह आपको ध्यान रखना है कई-कई बार पूछा गया यह भी वर्ड तो अनुग्रिहीत हो जाता है ना कि अनुग्रहित ठीक है पहला तो यह इसी को आप बार बार देखेंगे तो आपको याद हो जाएगा, आगे देखेंगे शोचनिय, यह आपके डेली बेसिस पर भी कराया गया था, शोचनिय वर्ड होता है, ना कि सोचनिय, सोचनिय नहीं होता है, यह सा यह वाला नहीं बनेगा, यह वाला गलत है, बलकि सोचनिय बनेगा, आगे देखेंगे जोचस यानि आधाता आधास इसी प्रकार से वांगमे अब ये एक ऐसा वर्ड आता है जो कि आपका अगेन कई-कई बार पूछा गया है वांगमे जो वर्ड बनता है उसमें दरसल ये इस प्रकार से लिखा जाता है यानि यहां पर जो अंगा रहता है काखा गागा अंगा तो वो अ उसे करके लिख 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 दे तो इसे करके अलग-अलग इसकी वियाक्याहाइ है आगे नहीं बोला जैना आगे बहसकर एक वर्ड आता है बहसकर यह भी आपको कराया गया है भासकर वर्ड जो है इसमें आपका आधा सा जो बनेगा वो दरसल ये वाला सा बनेगा ना कि ये वाला ये वाला गलत है और नहीं ये वाला बनेगा ये भी गलत है कौन सा बनेगा तो ये वाला सा बनेगा ये सही वर्ड है तो भासकर हो जाएगा ना कि भासकर ठीक अध्यात्म, अध्यात्म देखिए, अध्यात्म जो है उसमें आ में कोई मात्रा नहीं रहती है, अध्यात्म में कोई मात्रा नहीं रहती है, वो केवल अध्यात्म होता है ना कि आध्यात्म, लेकिन जब अध्यात्म में एक प्रत्य लग जाएगा जब आध्यात्मिक बनाएं होगा आध्यात्म यह इसमें अगर हम लोग बड़ी मात्रा लगाते हैं तो यह गलत हो जाता है पूर्ट है और यह सही वर्ड हो जाएगा अध्यात्म अध्यात्म से ही वर्ड बना है अध्यात्मिक ठीक है तो ये भी पूछा जता है अगला वर्ड है स्रश्टा जैसे कि हम लोगों ने बताये था आपको कि द्रश्टा सही वर्ड है उससे जब बनाते हैं द्रिष्टी तो इस प्रकार से हो जाता है यानि द्रश्टा में ये वा जो जाएगी यह दोनों मिलते जुलते वर्ट हैं यहां पर स्रस्टा त्रश्टा में यह वालि दाघा लगी ऑग है ऑगे बढ़ते हैं अननास मोषाच में अननास उससाठा ना नहीं लगते हैं फोट intelligent लोग लोगा समय समझ में नहीं आता है तो यह फिर confusing कर देता है तो वह अननास यह पहले नाम में कुछ नहीं लगना है दूसरे नाम में आधा ना लगना है तो इस प्रकार से अननास हो जाएगा ठीक आगे बढ़ेंगे खिवाईया अब देखे नाव खेने वाला नाव खेवने वाला ठीक है नाव खेवने वाला तो उसको बोलते हैं खिवाईया और खेवने वाला है ना कि खिवने वाला तो इस वज़े से यह खिवाईया नहीं हो जाएगा खाने वाला नहीं बलकि खेवने वाला तो यह खेवाईया हो ना तो यह नियो च्छावर होता है ना कि निया उच्छावर तो यह में आपर डबल मात्रा नहीं होती है देखिएगा नियो च्छावर हो जाता है अगर आप इसमें दो मात्रा लगाते हैं तो यह गलत है ठीक है नियो च्छावर ही सही है यहाँ पर देखिए नियो च्छाव ठीक और उसके बाद पेक्सित का उल्टा क्या हो जाएगा अनपेक्सित अपेक्सित में अनप्रत्या लग जाता है तो यह हो जाता है अनपेक्सित ना कि अनपेक्सित अगर आप अनपेक्सित लगाते हैं तो यह गलत है ठीक है अनपेक्सित नहीं होगा बलकि अनपेक्सित हो कि आविश्कार होता है देखिए कुछ चीजें आप लोगों को एकदम नई सी लग रही होंगी कि आविश्कार तो हम लोग कभी बोलते ही नहीं है परन्तु आविश्कार ही सही वर्ड है अब यहां पर दो चीजें आपको याद रखने हैं एक तो यह आ में बड़े आ की मात् इसमें यह वाला सा बना करेंदे आपको यह दोनों ही गलत है यह दोनों ही सही कौन सा है यह वाला लग्म हो takiego कि यहां पर बड़ा हो जाता है अभीसकार हो गया निश्ब्द अब देखिएन जाकर सही होगा ठीक है तो यह निह सब्द हो जाएगा उसके बाद एक वर्ड आता है जामाता अब देखिए जमाता बोल देते हैं हम लोग आप जल्दी वाजी में वो जमाता नहीं होता है बलकि जामाता ये भी कई-कई बार पूछा गया और इसमें आपको ध्यान रखना है तीनों में ही आ की मात्रा लग रही है यानि तीनों ही बड़े आ की मात्रा इसमें लग रही है जामाता ठीक है आगे बढ़ते हैं ये वाला पूरा रो हो गया हमारा अब दूसरे रो पे आते हैं उसमें हम लोग देखते हैं कि सबसे पहला जो वर्ड है वो है समुझवल उसी से मिलता लता वर्ड है इसलिए आधा जा यहां पर भी दो बार हो जाएगा यह आपका समुझवल इस प्रकार से हो जाएगा उसके बाद देखे दुरधर्ष एक वर्ड होता है दुरधर्ष इसमें धा में भी उपर रा की मात्रा होती है और सा में भी उपर रा की मात्रा होती है कौन सा सा होता है ये भी देख लिजेगा तो इस प्रकार से ये कन्फ्ीूजिंग वार्ड है थोड़ा इसको भी देख लिजेगा निषेष्ट निषेस्ट जो वइर्ड है कि निषेष्ट में डेखिए शा कॉन सा लगेगा पहली बार में लगेगा यह वाला दूसरी बार में c SC देखेगा आधा सा यहां पर वी आधा सा यहां पर वी एक तो इसको आपको ध्यान रखना यह वाला वैसे भी आपको देखने में भी थोड़ा अजीब सा लग रहा है बाकि आप लोग बार बार जब इसको देखेंगे तो यह याद हो जाएगा धोबिन एक वर्ड आता है धोबिन धोबी का फेमिनिन जब बनाते हैं तो धोबिन हो जाता है ना कि धोबिनी धोबिनी गलत वर्ड है धोबिन सही है उसके बाद भागी रथ भागी रति प्रयास बोल देते हैं ये मुहावरय के रूप में भी प्रयोक किया जाता है अब ईहां पर वो कैसे लिखा आता है या आप देख लिए भागी रति वे मतलब यह भाग भागी रत से यह भागी रती बन गया यहाँ पे आ की मात्रा यह है और यह भागी रत नहीं होगा मतलब इसमें आ की मात्रा ना लगे ऐसा नहीं होता है यह गलत है वर्ड और भागी रती सही है ठीक है वैसे बोलने में तो भागी रती भी बोलते हैं मगर सही वही है आगे देखेंग विरहड़ी विरहड़ी आपका एफ पहले भी जैसे ग्रिहड़ी है ग्रिहड़ी तो उसी प्रकाससे जो विरह में हो उसको वो बोलते हैं और इसमें भी ह से वहां गली सÉ हमे इक मात्रा लगा देंगे और लिख लेंगे तो यह नहीं हो जाएती तो यह जाएगा भुक्खड आप बोलेंगे भी तो भी आपको समझ में आएगा भुक्खड आधा का फिर्खड ना कि भुक्खड दोनों खा नहीं है पहले आधा खा फिर्खड ऐसा नहीं है ये गलत है तो भुक्खड ना ओकरके भुक्खड यानि आधा का फिर्खड है इसी प्रकार से बु भुजखकड है ना कि भुजखकड तो यह जो है भुजखकड हो जाएगा आपका ठीक है ना कि भुजखकड ठीक तो यहाँ पर दोनों का हैं इसको आपको ध्यान रखना है गत्यर्थ गत्यर्थ हो जाएगा इसमें तो वैसे कुछ ऐसा कठिन है नहीं गत्यर्थ में आधाता और गत्यर्थ तो नॉर्मल वर्ड है अंतस्चेतना अंतस्चेतना एक वर्ड आता है अंतस्चेतना में देखेंगे यह जो सा बन रहा है वो यह वाला नहीं बनेगा यह वाला नहीं ब आन्वेशी, छिद्रा न्वेशी में साव बनेगा ये वाला, ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि ये वर्ड किससे बना है, तो छिद्र प्लस अन्वेशन छिद्र का अन्वेशन करना अन्वेशन से ये वर्ड बना है तो इसमें जो सा बनता है वो यही वाला बनता है इसी वज़े से यहाँ पर भी छिद्रा अन्वेशी जो है वो इसी प्रकार से ये वर्ड बन गया अब देखे यह एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है और आपका कई बार एक्जाम में यह पूछा गया है आप इसको भी आयोग का फेवरेट वर्ड कह सकते हैं तो इसलिए इसको भी देख लेते हैं कौन इसका क्या एक्जेक्ट सही वर्ड होगा तीनो ये एसेच वाले ही हैं प्रणनसीयसन तीनो एसेच से ही होती है पहला होता है श्रू तीनो तरह के जो एसेच वाले प्रणनसीयसन होते हैं वही यहां पर है और तीनो ही प्रयोग में आये हैं बस आप लोगों को उसका क्रम याद रखना है पहला है श्रू दूसरा है श् ये तीनों वर्ड है अब देखिए इसमें पहला है शू उसमें छोटे उ की मात्रा है दूसरा है शू उसमें बड़े उ की मात्रा है और तीसरे में बड़े आ की मात्रा है अब इसमें ये पहला ये वाला श्रा हो जाएगा फिर श्रा हो जाएगा फिर ये हो जाएगा श्रा त कई बार यह पूछा जाता हो बहुत कठिन वर्ड है तो तीनों ही इसमें वर्ड में confusion होती है और वो option इसके बहुत nearby ही आते हैं तो confusing रहते हैं आगे देखेंगे द्वारका पहले discuss हो चुका है है शायद द्वारका में यह द्वारिका यानि छोटे की मात्रा नहीं होगी बलकि कोई मात्रा नहीं होगी द्वारका होगा पूजने योग को, आप या तो पूज्य लिख दीजे, नहीं तो पूज्य लिख दीजे, मगर पूज्य निय ये गलत वर्ड है, इसी प्रकार से जब इसका इस्त्री लिंग में देखेंगे, तो यहां पर देखिए पूजनिया आप कर दीजे या फिर पूजया कर दीजे पूजय से मिलता है पूजया या फिर पूजनिय से मिलता है पूजनिया कर दीजे ये दोनों ही सही वर्ड है परन्तु पूजया निया ये गलत वर्ड है भाई तो इसको आप लोग याद रखिए आगे बढ़ते हैं अहल्या जो है अहल्या उध्यार आप लोग देखते होंगे रामलीला में आता है तो अहल्या वो दरसल अहल्या होती है ना कि अहिल्या आपको जो पेपर आएगा उसमें इस प्रकार से भी लिखा होगा अहिल्या कई लोग इसको इसी प्रकार से बोलते हैं सही वर्ड है अहल्या, तो ये आपको ध्यान रखना है, कई बार ये भी वर्ड पूछा जाता है, important है अहल्या, उसके बाद वंदना, वंदना जो लिखा जाएगा, इस प्रकार से लिखा जाएगा, उपर बिंदू रहेगा, ना कि इसमें आप बिंदू ना लगा के ऐसे अग मिलता जूलता है, जैसे घनिष्ठ में, बाद में टा नहीं होता है, बलकि ठा होता है, वैसे ही गरिष्ठ में भी ठा नहीं होता है, बलकि ठा होता है, तो गरिष्ठ भोजन जैसे होता है, तो आपका ये गरिष्ठ में ये ठा की मात्रा हो जाएगी अंजली ये आप लोगों के डेली वाले में आया था अंजली जो है इसमें बड़ी एकी मात्रा नहीं होती है अंजली नहीं होता है बलकि ये छोटी एकी मात्रा होती है यानि ये सही है और ये गलत है तो अंजली हो जाएगा, ठीक है, अब वैसे ही मिलता है, पुश्पांजली हो जाएगा, गीतांजली हो जाएगा, इस तरह से आप समझ लीजे, यह अंजली हो जाता है, मैथली सरण, अब देखिए, यह मैथली सरण में, यह जो छोटा E की मातरा था में बनती है, कई लोग इ लेकिन कौन साधा नहीं होगा तो यह वाला शाह यह बिलकुल गलत है तो इस तरीके से आप इसको देख लीजेगा आगे देखेंगे अंतह कथा अंतह कथा में दरसल दो ये डॉट यहाँ पे लगेंगे अंतह कथा होगी ना कि अंतर कथा तो अंतर कथा ये गलत वर्ड है अंतह कथा सही वर्ड है अपनुती अब देखिए अपनुती जो वर्ड है उसको हम लोग बोलते हैं अपन्हुति, अपन्हुति नहीं होता है, अपन्हुति होता है, तो यानि हा इसमें पहले आएगा, आधा हा पहले आएगा हलंत के साथ में, और यह जो ना पहले आ रहा है यह वाला वर्ड गलत है, यह दोनों बहुत confusing वर्ड हैं, और यह दोनों ही आपको सही लग सकते हैं अंतर कथा में आपको अंतर कथा लग सकता है और अपनुती में अपनुती सही लग सकता है परंतु इसमें आपको अच्छे से ध्यान दीजेगा कि कौन सो सही है उसके बाद देखेंगे एक के जो वर्ड है उसमें आप देखें तो एकता से बन गया है लेकिन एकता से यह एकता नहीं बन जाएगा तो यह गलत वर्ड आपका एक की यह वाला सही है इसको आप ध्यान रखिएगा कुमवर वर्ड अभी आपका डिसकास हुआ था डेली वाली क्लास में कि कुमर में ये कुमर इस टाइप से होता है तो इस वज़ये से हम लोग यहाँ पर हिंदी में लिखते समय कुम वर लिख देते हैं जो की वा बनाना यहां पर गलत है बलकि यह कुम अर होता है कुम जब आप कर दिये तो वा वाला एक सेंस आई जाता है उसमें कुम अर हो जाएगा यह ठीक है तो इसको आपको ध्यान रखना है आगे बढ़ेंगे केंद्री करन केंद्री करन सेंट्रलाइजेशन उसको हम लोग केंद्री करन लिख देते हैं केंद्री करन या भी बीच में लिख देते हैं वह गलत है सीधा सीधा केंद्री करन होता है अब जैसे केंद्री लिखते हैं हम लोग केंद्री जब इसको करन आगे लिखना रहता है केंद्री करन स Central से Centralization जो बनाना रहता है तो उसमें आगे बस करण जोड़ देते हैं जो कि गलत वर्ड है पूरा आपका यह केंद्री हो जाएगा आप समझेए यह केंद्री करण ठीक है तो यह एकदम साई वर्ड होगा यह यहां पर गलत है क्रिपया अब देखिए इसमें क्या होता है क्रि क्रिपया आगे देखें कर्तव्य पालन अब यहां पर देखिए जो लिखा हुआ है इसको थोड़ा सा ध्यान दीजाएगा कर्तव्य और पालन दोनों अलग अलग होता है मतलब कर्तव्य अलग है पालन अलग है तो पहली बात आपको ध्यान रखनी यह वर्ड देखिए बहुत इंपोर्टन है पहली बात तो यह ध्यान रखनी है कर्तव्य पालन में कर्तव्य अलग लिखा जाएगा पालन अलग लिखा जाएगा पहली चीज इसको दोनों को एक नहीं क लिखा जाएगा उसमें ता में इस प्रकार से लिख़ा जाएगा देखिए ता में आधाता भी आएगा तो कर्टव्य हो जाएगा वो जबकि इस में कई लोग ता नहीं लगाते ता प होता है कर्टव्य में यहाधा भी आएगा थीक है फिर है जात्या भीमान होना जात्या भीमान ठीक है उसको लोग जात्या भीमान लिख देते हैं यानि जात्या भीमान ठीक है यहाँ पर या में आ की मात्रा लगा देते हैं यह गलत है यह जो है ऐसे ना लिख करके जात्या भीमान हो जाएगा आ की मात्रा नहीं लगेगी जगत जननी जगत जननी जो word लिखा जाता है उसकी बजाए जो सही word होता है वो होता है जगत जननी मतलब यह जो ता है और जा है इन दोनों को मिला करके जगत जननी बोल दिया जाता है जगत जननी ठीक है यह पहले आपको कराय जा जुका है जगत धात्री जगत धात्री इन दोनों को मिला के कर दिया गया जगत धात्री ठीक है जगत धात्री अब धा को धा में मिलाए गया तो वो आधा धा बन गया और यह पूरा एक वर्ड हो गया तो जगत धात्री हो जाएगा यह वर्ड यहाँ पर यह अक्षर आपको ध्यान रखने हो गया इसके बाद देखिए आंजली से मैच करता हुगा, तिलांजली, यह जो अंजली से मैच कर रहा है, तिलांजली हो गया, यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि बड़ी E की मात्रा नहीं है, वो लगाएंगे गलत हो जाएगा, छोटी E की मात्रा है, देखिए, यह एकदम सही है, त देश निकाला, ठीक है, देश निकाला मतलब देश किसे को निकाल देना तो उसको बोलते हैं, देखिएगा, जिस प्रकार से यहां पर कर्तव पालन में हम लोगों देखा था कि मात्रा एक में जो शिरो रेखा है, उपर वाली वो अलग अलग आएगी, इन दोनों में डिफरे जिरो रेखा आएगी, ना कि अलग अलग, तो इसमें अगर अलग अलग लिखी है, तो वो गलत हो जाएगा, एक में ही आएगी, तो चलिए यह आपका एक पेज रहा, इसका पीडियाफ आपको अभी अविलेबल हो जाएगा, और आपका काम यह है कि आप इसको पूरे हफत नहीं है, ऐसे आपको इसको याद करना है, तैयारी करनी है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार